हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हर उस Gadgets के बारे में जिसे Black widow ने एमसीयू के अंदर यूज किया। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम हमारे चैनल पे ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं और इससे पहले भी हमने लेसर टॉक्ड कैरेक्टर यानी कि हॉकाई के बारे में भी वीडियो बनाया है, जिसमें हमने उसके हर उस एरो के बारे में बताया है जिसे उन्होंने ऑन स्क्रीन यूज किया और जिनको यूज करने का प्लान था बट दिखाया नहीं गया। तो शुरुआत हम भी Black widow के जैसे टीजर डिस्क से करते हैं जिसको उन्होंने आयरन मैन 2 मूवी में यूज किया था इस गार्ड को रोकने के लिए। एंड सेम टीजर डिस्क की मदद से वो विंटर सोल्जर के मैकेनिकल आर्म को कुछ पल के लिए मैनफंक्शन करवाती है। इसके अलावा यहाँ पर वो टीयर गैस डिस्क भी यूज करती है दो गार्ड्स के ऊपर एंड बाद में वो गैरोट यानी कि वो जो रस्सी टाइप चीज होती है उसे भी यूज करती है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि इस सीन में जो स्प्रे वो यूज करती है वो Black widow का है, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पर वो उस गार्ड को नॉक डाउन करने के बाद से उसके हाथ से उसे लेती है और उसी के गार्ड के ऊपर यूज कर देती है। एवेंजर्स मूवी में हमें फर्स्ट टाइम Black widow का सिग्नेचर वेपन यानी कि विडो बाइट देखने को मिला था, जिसे उसने एक चित्तौरी सोल्जर के ऊपर यूज किया था। एंड विंटर सोल्जर मूवी में उन्होंने एक ह्यूमन के ऊपर। बेसिकली ये एक इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज छोड़ता है जो कि अपने हाईएस्ट कैपेसिटी में एनिमी को झटके देता है और उसका रेंज करीब 2,50,000 से लेकर 3 लाख वोल्ट्स तक है, जो कि काफी है किसी को भी परमानेंट नर्व डैमेज देने के लिए, थर्ड डिग्री सबडर्मल बर्न देने के लिए, आंखों की रोशनी को हमेशा के लिए गुड बाय टाटा करने के लिए और एक्सट्रीम केस हुआ तो डायरेक्ट मौत भी हो सकती है। Black widow इसको मोस्टली लोअर सेटिंग में रख के यूज करती है ताकि ज्यादा नुकसान एनिमी को ना हो, क्योंकि Black widow मेनली स्पाई और कोवर्ट मिशन के लिए ट्रेंड है, तो जितने कम नुकसान में उसका काम निकले वो उसी के ऊपर एम करती है। लेकिन एवेंजर्स मूवी के अंदर चितौरी आर्मी से भिड़ने के वक्त उन्होंने इसे लोअर सेटिंग में नहीं रखा था, बल्कि उसे हायर सेटिंग में रखा था, जिसके वजह से चितौरी के सोल्जर्स तक को भी दिक्कत हो रही थी। खैर, इसके बाद आती है विडो लाइन, जो कि असल में ग्रैपलिंग हुक है, जिसे हम लोगों ने विंटर सोल्जर मूवी के अंदर उन्हें यूज करते हुए भी देखा था। इसको वो अपने फाइटिंग स्टाइल्स में भी यूज करती है, काइंड ऑफ जिस तरह बैटमैन ने बीवीएस में यहाँ पर एक बड़ा सा बक्सा उठाकर फेंका था उस तरीका में। अब बारी आती है बैटॉन्स की, जो कि आप नाम और देखकर ही समझ गए होंगे कि ये क्लोज कॉम्बैट में डांडिया खेलने के लिए होता है। बट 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 जैसा कि we all know कि सबके Gadgets अपग्रेड किए थे टोनी स्टार्क ने एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन के इवेंट से पहले, तो उन्होंने विडो के Gadgets के साथ उनके ड्रेस को भी अपडेट किया था, जिसकी वजह से उनका ये ड्रेस थोड़ा सा ग्लो करता था और इस ग्लो का कारण था उस सूट में फ्लो हो रही एनर्जी जिसकी मदद से उन्हें एक एक्स्ट्रा बूस्ट मिलता था जब भी वो कोई अटैक करती थी। खास तौर पे जब उनके अटैक्स एल्बो, नीज या फिस्ट से होते थे तो जिसको भी ये लगते थे उसको Black widow की ताकत का स्वाद के साथ साथ झटके भी लगते थे। ये काइंड ऑफ उसके हिट की ताकत को बढ़ाता था। प्लस पहले जो नॉर्मल बैटन्स थे उनके जगह उन्होंने इलेक्ट्रोक्यूट वाले बैटन्स को यूज किया था अल्ट्रॉन सेंट्रीज के अगेंस्ट में। वो हमेशा माहौल देखकर ही सब चूज करती है, इसीलिए सिविल वार में हमें वो नॉर्मल बैटन पे शिफ्ट होते हुए दिखाई दी और उसके बाद से फिर अलग अलग मूवीज में different different types of baton उन्होंने यूज किया। अब बात करें फोटोस्टेटिक फील की तो इसके मदद से वो किसी का भी चेहरा ले सकती थी, शर्ते उनके पास जिसका चेहरा लेना है उसका डीएनए और वॉइस सैंपल हो। ये व्हील बेसिकली एक होलोग्राफिक सेल्स बनाता है जो कि नैनो साइज टेक के मदद से होता है, जिसके वजह से इसे ट्रेस करना भी मुश्किल है। सिविल वार में हम Black widow को टेजर डिस्क अपने गॉन्टलेट से शूट करते हुए देखते हैं जो कि एक अपडेट था। साथ ही साथ वीडियो किस नामक एक चीज भी है जो कि इस गॉन्टलेट में मौजूद थी, जिसकी मदद से वो किसी को भी बेहोश कर सकती थी और वो किस तरह इसे अप्लाई करती ये तो आप नाम से ही समझ गए होंगे। और जो टीयर गैस मैंने बताया था वो भी इसमें एडेड हो गए थे। साथ ही साथ सिचुएशन गंभीर हो तो वहां से भागने के लिए स्मोक ग्रेनेड टाइप चीज भी थी जो कि हमें नहीं दिखाया गया।
अब नहीं दिखाए गए चीजों की बात कर ही रहे हैं तो एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में जो उनके बेल्ट थी उसमें एक मैकेनिकल स्पाइडर टाइप चीज थी जो कि काफी हद तक स्पाइडरमैन होम कमिंग मूवी में दिखाए गए स्पाइडरमैन के चेस्ट में लगे मैकेनिकल स्पाइडर्स जैसा था। बट इसकी फंक्शनिंग क्या थी ये हमें कहीं भी बताया या दिखाया नहीं गया। ऑब्वियसली इन दोनों में कुछ ना कुछ अंतर तो होगा ही। प्लस जिस कॉन्सेप्ट आर्टिस्ट ने उनके वेपन्स को बनाया था उन्होंने इस मैकेनिकल स्पाइडर के अलावा कुछ और चीजें भी बनाई थी, जैसे कि उन्होंने उनके बैटन्स को इम्प्रोवाइज कर दिया था इस तरीका से कि अगर वो चाहती तो उन्हें जोड़कर एक बड़ा सा स्टाफ भी बना सकती थी। इसके अलावा पता नहीं क्यों Black widow ने गन्स के जगह ये होल्स्टर नामक कोई चीज रखी हुई थी जो कि काफी हद तक एक टेजर डिवाइस के जैसी लगती है। बट मुझे समझ में नहीं आता उन्होंने गन्स को क्यों रिप्लेस कर दिया जबकि उन्हें मालूम था कि वो एलियन आर्मी से फाइट करने वाली है। इतना ही नहीं वो इसको थैनोस के ऊपर भी यूज करने वाली थी जिसका बहुत मजाक भी उड़ाया गया। बट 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 मेरे दिमाग में ये बात खटकी थी और वो ये थी कि we all know कि ओकोए ने स्पीयर से जो हमला किया था वाइब्रेन, तो सिमिलर वे में हो सकता है कि Black widow का ये जो डिवाइस था जो कि उसने ना सिर्फ अपने गन के बदले बल्कि अपने मोस्ट एडवांस टेक यानी कि गॉन्टलेट के रिप्लेसमेंट में उन्होंने रखा हुआ था, तो ये मोस्ट प्रोबेबली उससे बेहतर ही होगा। बट अफसोस हमें इसकी फंक्शनिंग नहीं मालूम पड़ पाई एंड मैं इस पे कोई वाइल्ड गेस लेना भी नहीं चाहता। वैसे मैं आपको बता दूं कि Black widow का सूट हमेशा ऐसा ही रहा है जो कि जंग में जख्मी हो वो बुलेट प्रूफ तक नहीं रहा है ठीक से। बट एवेंजर्स एंड गेम में उसने अब तक का सबसे आर्मर ड्रेस पहना हुआ था, बट उसमें भी बेचारी को जंग का पार्ट नहीं बनाया गया। एनीवेज।
कोई मजाक नहीं उड़ाएगा। एक्चुअली वॉरमीर में एक फाइट सीक्वेंस होने वाला था बट डायरेक्टर्स ने उसको भी हटा दिया, तो इसमें हमारी नट्टो क्या ही कर सकती है। इन केस कोई इंटरेस्टेड है उसे देखने के लिए तो उसे मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है यूट्यूब पे, और अगर आपको वो क्लिप ही देखना है तो आप मेरे इंस्टाग्राम में आईजीटीवी में जाकर देख सकते हैं। प्लस एक और चीज जो Black widow के Gadgets में होने वाला था लेकिन उसका आइडिया ड्रॉप कर दिया गया, वो ये था कि Black widow अपने गॉन्टलेट से विडो बाइट्स के जगह बुलेट शूट करने वाली थी। इसके अलावा वो अर्थ में मौजूद हर तरह के गन्स पे महारत हासिल की हुई है, जो कि हमें एमसीयू में देखने को भी मिला है, जहां वो अलग-अलग टाइप के गन्स को यूज करते हुए नजर आई है।
इसके अलावा हमने उन्हें चित्तौरी आर्मी का स्टाफ को यूज करते हुए देखा है, साथ ही लोकी के स्टाफ को भी उन्होंने एक सीन में यूज किया था। अब Black widow के सबसे खतरनाक वेपन की बात करने से पहले जो लोग यहाँ तक इस वीडियो को देख चुके हैं उन्हें तहे दिल से शुक्रिया। और यार आप लोग की वजह से हमारे चैनल का वॉच टाइम मेंटेन रहता है, तो थैंक यू वंस अगेन। और Black widow का सबसे खतरनाक हथियार जो हमें कभी स्क्रीन में देखने को नहीं मिला बट उसके शिकार कई लोग हुए हैं, इनफैक्ट जिसने भी उन्हें देखा है वो उसका शिकार हुआ है, और वो है उनका मेकअप किट जो इनके फेस को और भी आकर्षित बनाता है, जिसके वजह से वो हमारे दिल में पिछले 10 साल से राज कर रही थी। एंड ये अलग बात है कि अभी रिसेंट ईयर्स में Darcy, Scarlet Witch, Captain Marvel और हेला जैसे कैरेक्टर्स ने अपनी जगह यहाँ बनाई है, बट लॉन्गेस्ट टर्म में देखा जाए तो यही हमारे दिल में राज करती आई है और कईयों के दिल में तो ये अभी भी है। एंड नोट, मैंने ये कहा है कि वो उन्हें और भी आकर्षित बनाता है क्योंकि बिना मेकअप के भी वो लोग बवाल ही लगते हैं।
गाइस ये थी मेरी टेक Black widow के Gadgets के ऊपर। तो अगर मुझसे कोई गैजेट रह गया हो या फिर आपके पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन हो जो कि इस वीडियो में होनी चाहिए थी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं, मैं अपने आने वाले वीडियोस में उन्हें ऐड कर दूंगा। साथ ही साथ कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो और इस वीडियो से आपको कोई भी नई इंफॉर्मेशन पता चली या नहीं चली वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि ऐसे ही ऑसम वीडियोस आप मिस ना करें। और अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने उसे दबा दिया तो वेल एंड गुड, और नहीं दबाया तो कोई बात नहीं, जब मन हो तब दबा दीजिएगा। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है, लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.